ओ वाट्स आप सोमेड दोस्तों कैसे आप लोग आज हम लोग दो बार से केलने वाले हैं जी टीए सेंड एड्रेस तो पिछली वार आप लोग ने देखा था हमारे साथ लोसेंटोस पुलिस का वाई अकल लगी पंगा चल गया था मतलब बहुत ही मस्त फाइट हुआ था तो हम लोग जैसे तैसे करके भाई बहुत सारे पुलिस को मार दिया था और जैसे तैसे करके भाई घर में आकर हम लोग छुप गए थे तो इस बार देखते भाई स्वीट ने हमें बुलाया क्या बोलने के लिए तो भाई पता नहीं य इस यार बंदे से बात होचुगा, इस बंदे का नाम है सीडर, तो हम लोग उसके पास जाएंगे, वो फ्रीवे के मतलब ब्रिच के नीचे तो हम लोग फटा फटा उसके पास जाएंगे, देखते भाई साब, उसने हमें जल्दी जल्दी बुलाया एक पता नहीं क्या भाई ह कि आह apoyo पता नहीं उत्कहमें बार बार फिट से और ऑू कीया चलो फटा फट हम लोग चलते और देखते वह उसने उसने बुला है चलो यहां पर यह था कि वह फ्रीवेय के पास ही रहेगा चलो उसका यही तो हो यह ना उसका कहां से निकल रहे भाई ये कौन साट डा है उसका ओके यहाँ पर बंदा तो कुछ बोल रहा है ओए हलो ये राइडर यहाँ पर क्या कर रहा है और उसके साथ स्मोक भी है वाट ये और ओके ओबे भाई यहाँ पर कार्ज भी है और पुलीस वाला अवे क्या चल रहा है यार यहाँ पर ओके भाई कुछ तो घोटाला हुआ है यहाँ पर पता नहीं क्या बट ओके अरे यार कुछ तो गरबर है भाई यार राइडर और स्मोक ने पता नहीं क्या कर रहा है बलास गेंग के बंदे के साथ और यहाँ पर दो प्लिज वाले भी है पता नहीं किया यार क्या करने वाले हम लोगों को हमारे भाई स्वीट को बचाना परेगा ओके हम लोगोcak हाँ पता नहीं किया सीने भाई ओके हम लोग अब जाने वाले बंदा तो चला गया है बहुत ही मस्त हमें एक इन्फॉर्मेशन दे कर ये बंदा जा चुका है तो हम लोग अब इसी कार को लेकर फटाफट सुट के पास जाने वाले और भाई यार फटाफट जाना परेगा और पतानी यार सुट को मुझे कॉल करा भाई उसको भाई बलास गैंग के बंदे ने चारो तरफ से गे लिया भाई किया चल रहा है मुझे कुछ भी पता नहीं चल रहा ओके यार हम लोग आई ही गए उसके पास यहाँ से हमें जाना परेगा लेट साइड और वो जो लोकेशन है वो सामने ही है ओके ओके यहाँ से अब यार क्या क्या हो रहा है ठीक से चलाओ ना यार भाई यार ठता नहीं क्या क्या करते बंदे और यहाँ से लेट और सामने ही है हमारा स्वीट और देखो भाई स्वीट को चारो तरफ से बंदे ने गे लिया अब तो कैसे भी करके इसको बचाना पड़ेगा ओके यहाँ पर है साब बहुत सारे बंदे बाई साब इनको मारो एक एक करके बाई मेरे बाई को मारेगा रोप यह भी गया चलो और और बंदे कहा पर है ओके यहाँ पर है एक बंदा और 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 सामने चलो इसको भी रिलोड आ गया था और सामने एक बंदा और इसको भी मैंने मार दिया चलो बाई यहाँ पर तो बहुत सारे बंदे को मार दिया और बहुत सारे बंदे भी आ बाई इसको भी मार दिया यहाँ पर पिलर के पीछे चुपा हुआ था और बंदे कहा पर है यहाँ प यहां पर प्लिस वाला आ गया वहाई यार भागो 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 यहासे भागो फुलिस वाला आ गया वह वहाई शुटको मैंने बचा लिया और यहां पर मुझे पुलीज वाले ने अरेस्ट कर लिया भाई, चारो तरफ से मुझे गेल लिया, ओके कोई बात नहीं हमने, स्वीट को तो बचा लिया, जो भी हो भाई यार हमने हमारे भाई को बचा लिया और क्या ही चलिए, अबे यार मेरे मुझे ये तो, ओके वाई यार मेरे मुखे ऊपर ये काला मार्क्स दे दिया था जिससे कि मैं देखना पाओ कि मैं कहा पर आओ पता नहीं यार मुझे यह लोग क्या शूट करने वाले हैं I don't know बट देखते हैं ऐसा तो विल्गुल नहीं होना चाहिए भाई यह लोग भाई पूरे चौन में मतलब मेरे तरफ धियानी नहीं दे रहा कि यह मुझे चोटा चोटा मोटा आद में समझ रहा है वाई ओके गाई इन लोगो के बातों से तो मुझे इतना समझ में आ गया कि वाई यार यह लोग अब भी मुझे भाई खतम गरने वाले वह लोग हमें गन शोट देने वाले शायद देखते क्या होता है और यह पूलिस वाला वोके अरे यार इन पुलिस यह रहे भाई यह पूलिस वाला तो बहुत ही अच्छे मैंने सोचा मुझे मार देगा बट इन लोगों के साथ मेरा बात हो चुका है और इस वार भाय इन लोगों ने हमें बताया कि वाय यार जितना दिन हो सके हम लोग थोरा चुपके रहे क्योंकि भाय अब बलास गैंके बंदे मुझे ढूंड रहे क्योंकि जहां भी पाएगा मुझे मतलब मारने वाले तो इन लोगों ने तो भाई यार क्या बताओ बहुत ही अच्छा है यह पुलिस बाला तो अभी वह बलास गैंग का पंगा हमसे तो नहीं होने वाला क्योंकि बलाज गैंके बंदे लोग तो मुझे सोचने वाले कि मैं तो मर चुका हूँ क्योंकि पुलिस वाले ने हमें गंशाट करके मार दिया लेकिन पुलिस वाले ने उसके साथ और एक काम भी दिया मुझे क्योंकि भाई ऐसे ही तो नहीं छोड़ने वाले कोई मुझे फ्री में तो कोई कुछ नहीं करेगा तो भई उसके लिए मुझे एक काम करना पड़ेगा तो मुझे अब जाना पड़ेगा सामने जो भई ये माउंट एवरेस्ट की तरह ये जो देख रहे हो ना पहार इसके ऊपर मुझे जाना पड़ेगा जहाँ पर एक बंदा रहेगा उस बंदे को मुझे मार कराना परेगा और वो जो बंदा है वो बंदा भाई पूरा ड्रक्स का काम करता है कारोडार करता है तो हम लोग उसके पास जाएंगे और भाई उसको मार कर सीधा निकलने वाले तो पुलिस भी यहाँ पर कुछ नहीं कहेगी क्योंकि भाई उसने ही हमें काम दिया अगर ये काम हम लोग कर देते तो हमारा पुलिस वालों के साथ एक बड़ा फ्रेंड्शिप रहेगा मुझे पता नहीं चल रहा कि भाई स्मोक और राइडर ये कैसे कर सकते दोका कैसे दे दिया हम लोगो पतलब यार बलास गैं के साथ हाथ मिला लिया और वाई स्मोक को मारने के लिए देज दिया बलास गैं के सारे बंड़े को वाई ऐसा तो मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था क्योंकि मैं सोचा था ये लोग तो बहुत ही अच्छे फ्रेंड है पता नहीं कितने पैसे दिये होंगे उन लोगों को स्मोक को मारने के लिए बट देखते हैं हम लोग फटा ओ यहाँ पर वाई अभी में गिरता तो चलो कोई बात नहीं यहाँ पर मस्त फॉग भी है वाई माउंटेन में बहुत ही उचा बाड्स मुझे दिख रहे हैं रुको मैं थोड़ा जूम करके देखता हूँ यहाँ पर तो बहुत सारे बाडी गार्ड ओ बहुत सारे है तो हम लोगों को कुछ तो वाई जुगार करना पड़ेगा ओके यहाँ पर हम लोग थोड़ा सामने जाते क्योंकि घर में कौन है वह जो lost और सामने और हमने जान्स पाकिंट है यहां से फटा फटा इस घर के अंदर वह बंदा है जो कि ड्रग डीलर और स्नीच ठाना जो भाई ये क्या बोलते हैं छोर या फिर क्या ओके इसको हमें पखरना पड़ेगा फटा फट वह मैंने सोचा भाई बोडीगार्ड हमें देख लिया वट्ट या ऐसा नहीं है तो अब हम जाने वाले फटा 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 फट भागो अरे उठजा ओके यहाँ पर यहाँ गए ओके यह देखो हमें नहीं देखा तो हम लोग अब सामने से जाने वाले क्योंकि जाने का और कोई रास्ता है नहीं यह पर और एक बड़ी गड़ था रुकड़ों को यह पर छुप जाते वर यह जो बंदा है सामने इसका तो गेम बजाना पड़ेगा चैलो ऑब भाई य यार मेरा जो बाइक था वो कहा पर गया वो सामने यह चलो कोई बात नहीं यार यह बहुत दूर जा चुका है लेकिन हमारे बाइक के सामने यह कुछ भी नहीं यह है हमारा ओफ रोड बाइक तो फटा फटा हम लोग यहां से भागते और इसके पीछे चलते भाई वो बंद चला जाओंगा जिसके बाद मेरा हटी बस नी वि llegó पर विल्कुल भिन बसने वाला तो यार वो जो बंदा है वह सामने इसको बिल्कुल भी छोस्ट गया ये गया बाई सब्ध् ये अभी अगेले में गरने वाला आए किवी सामने उतना च्वारा रस्ता ने यह ओकर यह बन्डर जा चुका एक कार ले कर उक भाई दॉन्द लोग बाईक से नीचे उतरें गहें बाई कहा वो कार नीचे गिर गया और ब्लास्ट हो गया वाई साब ब्लास्ट में ये शायद खतम हो गया बट यहाँ पर नीचे गिरा ओ यहाँ पर बंदा बचाओ आए रूप तेरी ऐसी किते ऐसी अभी तुझे बताता हूँ रूप इसके पास कुछ खाज वेपन भी नहीं है और मेरे प आज भी कुछ वेपन नहीं है तो भाई इसको हाथ से ही मारना परेगा वान टू थ्री भाई ये ले ये ले ये ले अगर एक घुसा मेरा पर गया तो मैं खतम हो जाओंगा चलो भाई इसका फोटो लेना परेगा है इससे बॉड़ी का क्योंकि प्रूप तो रखना चाहिए तो हम लोग यहाँ से फटा फट अपने ये न्यू टाउन में हम लोग जाने वाले जहाँ पर हम लोग रहने वाले क्योंकि यार हम लोग तो अपने स्वीट होम पर नहीं जा सकते ना तो वहाँ पर तो बहुत पंगा हो चुका है तो हम लोग अब यही रहने वाले तो हमार बाहिक देखो कितना दूर आकर वाई स्लीव खाके नीचे गरिया तो यार बहुत ही भूग लग गए हम लोग अब फटा फट जाने वाले एक अच्छे से रेस्टोरांट में जहाँ पर हम लोग खाना खाने वाले वाई खाना तो important है न ओके चलते है इसे होटल में देखते भाई यहाँ पर क्या क्या मिलता है Hello अंकल जी कुछ देदो यार अच्छा खाना वाना ओके यहाँ पर तो बहुत सारे हाँ चलो भाई हम लोग फटा फट खाना खा लेते और यहां से निकलते ओके मस्त खाना पीना हो गया हम लोग आप चलते घर सो यार आज का वीडियो इतना ही था तो आज का वीडियो आप लोगों कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताना है अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और जो बंदे चैनल पर निए चैनल को कर देना सब्सक्राइब, सो आज के लिए नहीं मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई, टेक केर